तो होलो दोस्तों फिचे स्वाबत है आप साथी का हमारी यूट्यूब चैनल लेटिक दोस्तों आज हां थाली में हम बात करने वाले लेटेस अब्डेट के बारे में जो कि फिजले मेंने कुछ वीडियो में बता आता है कि जो आईटिया जो प्राइवेट आईटिया एसोसी सब्सक्राइब करने के मांगेगी है दोस्तों उसी पर एक फैसला आया है उसकी बारे में न्यूज आई हमारे पास तो उसी की बारे में आज चर्चा करने वाले हैं दोस्तों अगर आप ऐसे आईटिया के लेटेस्ट अब्रेट पार डेली आपको मिलते रहे चाहती हो तो अगर आप ऐसे और अभी तक नहीं अगर आप हमाने चानल पर सब्सक्राइल नहीं किया तो सब्सक्राइब किजे लाइक कीजिये ज्यादा चिह दोस्तों बढ़ते हैं अपने आज की प्रवेयों से लिणे लग चुका है और बहुत सार यह सबक्रशे जिनके पेपर जो बैक हो चुके है यह पिर जिनंहों ने अभी तक बैक पेपर जो थे क्या होगा बहुत बहुत सबस्वाइब दो सालों से कोरोना हमारी चलती हुए बीच में आईटिया बंदो चुकी थी पॉपस से खुल जूकी थी पर जो बैक पेपर वह नहीं हो पाए थे जिसके कारण हो इस सेशन में लेने आ रहे थे पर इस बार भी कोरोना होने के कारण का वह वह पेपर नहीं हो पाए ऐसे स्टुडेंट जो बहुत पीछे पढ़ रह एक पेपर कटिंग में आया है दोस्तो ओध्यक प्रसेशन सहताम के चात्रों ने कोरोना के कारण की वज़ए से परिच्छा नहीं हो पाने को देखती वे सभी चात्रों को जनरल क्रमोशन देने या और परिच्छा की मांगी है जी हाँ दोस्तो जो क्या हुआ हुआ के कारण को ने कलेक्ट को पत्र देकर कहा कि वे सत्र दोजा सत्रा उन्निस से आईटा सीवीटी के चात्र है उनकी बैंक परिच्छा 23 माई 2020 से 30 माई 2020 तक होने थी लेकिन कोरोना महामारी को देखते परिच्छा स्तकित कर दीगे यहां पर आईटा के स्टूरं ने पत्र लिखाए जो ने 2020 को होना था और यहां पर जोड़ चर रहा है 2021 का फिर भी उनके पेपर निवे जिसके कारण उनका जो भाविश है बहुत खत्रे में दिख रहा है दोस्तों जहां ही अपरेंशिप कर पारें नहीं कोई जोग क्योंकि उनके हाथ में अभी तक आईटा का जो डिप्लोमा अच्छी में अच्छी लगे होंगे